Hello everyone, here this is Neha and you are watching my channel for all solution of Grammar Zone, and uh, now I'm going to start our next lesson, fourth, that is verb. Verb means क्रिया। तो आज हम करेंगे इसी से रिलेटेड सारे के सारे सॉल्यूशन कि क्रिया क्या होती है, कैसे यूज़ की जाती है, कहाँ कहाँ पे अप्लाई होगी और इसको अगर हम रिकॉग्नाइज़ करना चाहें तो हम इसको पहचान कैसे सकते हैं। ठीक है, तो चलते हैं और करते हैं कुछ नया। और इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना, क्योंकि आने वाली वीडियो सारी की सारी आपकी हेल्प के लिए बनाई गई हैं। I hope आपको बहुत ज़्यादा उनसे टाइम सेविंग लगेंगी वो आपको। तो इसके अंदर दिया हुआ है वर्ब। अब वर्ब छोटे बच्चे हैं तो उनको हमें बताना पड़ेगा कि डूइंग वर्ड्स, क्या बताना पड़ेगा कि इसका नेम है डूइंग वर्ड, जिसके अंदर हमको किसी काम के करने का पता लग रहा हो कि ये काम हो रहा है, डूइंग है, करना है, चल रहा है। ठीक है, क्योंकि वो छोटे बच्चे हैं तो वर्ब नहीं समझ पाएंगे कैसे अप्लाई करनी कैसे नहीं। तो जो सी हमारी फर्स्ट सेकंड थर्ड क्लास होती है वहाँ पर वर्ब के चैप्टर को डूइंग वर्ड के नाम से भी पब्लिश किया गया है। तो अब बच्चे ये भी ना पहचाने तो अब उनको समझाना कैसे है। वर्ब मीन्स होता है क्रिया, और क्रियाएं कौन सी होती हैं, जैसे हमने बताया कि सोना, पीछे आ गया ना, फिर बताया करना और हंसना, जागना, रोना, पीना, पढ़ना। ये अगर हमने बताए बच्चों को तो बच्चे क्या देखेंगे कि इन सब के पीछे क्या अप्लाई हो रहा है हमारा ना। ये देखो ये पीछे ना आ गया, यहाँ भी ना आया, ये जहाँ भी आपको दिखाई दे जाए ना तो वो सारी की सारी क्या होती हैं हमारी क्रियाएं होती हैं, सबके पीछे ना आया। अब हम चैप्टर कर रहे हैं इंग्लिश का, तो इंग्लिश में क्या हो जाएगा, playing, reading, learning, sleeping, standing, sitting, drinking, singing, speaking, weeping, crying, running, ये वाली सारी क्या हो जाएंगी हमारी क्रियाएं, मतलब कि वर्ब। ठीक है, इन सब से हमें किसी काम के करने का, होने का बोध हो रहा है कि कोई काम चल रहा है। अगर बच्चा ऐसे भी कहते ना मैं तो खाली बैठा हूँ, नहीं, वो सांस तो ले रहा है ना, तो सांस लेना भी क्या मानी जाएगी हमारी क्रिया, मतलब कि वर्ब। तो इसके फर्स्ट पेज पे दिया हुआ है लेसन के कि circle the words that name action you see in the picture. हमको जो पिक्चर में दिखाई दे रहा है वो वो हमने सर्कल करने हैं। सबसे पहले तो मैंने किया शाइन, ठीक है, फिर है सिट, Sip, stand, smile, read. जो इस पिक्चर में है ना, सिर्फ वही सर्कल करना है आपको कि पढ़ना, खड़े होना, सिप करना, बैठना, स्माइल करना। बाकी ये रीडिंग भी कर रहे हैं, रीड यहाँ पर है नहीं, तो स्पीक ये बोल भी कोई नहीं रहा है, सारे के सारे चुपचाप हैं, तो मैं स्पीक को भी नहीं कर सकती, लेकिन इस पिक्चर वाले को ही करना है, तो ये हो जाएगा इस तरह से सर्कल। फिर इसने नेक्स्ट क्या टॉपिक दिया है कि words that tell us what something और समवन डज कॉल्ड वर्ब, मतलब कि कुछ बताए हमारे किसी के बारे में, उसी को ही हम वर्ब कहते हैं। और most verb name action that are doing word, हाँ यहाँ पे भी आ गया, डूइंग वर्ड्स के नाम से ये जाना जाता है, या फिर इसको एक्शन वर्ड भी कह देते हैं। एक्शन भाई जिससे हमें किसी के एक्शन के बारे में पता लग रहा है, क्रिया के बारे में पता लग रहा है। तो ये सारे के सारे होते एक ही मीनिंग एक ही है, लेकिन अलग अलग नेम से इसको रिप्रेजेंट हम कर सकते हैं। और बताया गया है words that tell us what something और समवन is और हैज़ आर वर्ब टू। इसने कहा है अगर आ जाए आपका इज़ और आ जाए आपका हैज़, तो ये भी क्या है, वर्ब है। क्यों वर्ब है? अगर आपको सेंटेंस में वो ना दिखाई दे जो मैंने अभी ना वाली दिखाई थी आपको, बाय चांस वो ना दिखाई दे तो ही ये आप मान सकते हो। जैसे मैंने खाना खाया, अब यहाँ पे क्या है, खाना तो वर्ब आ गया, मैंने खाया डायरेक्ट ही बोल दूँ तो उस वे में हो जाता है कि कई बार वर्ब हमको नहीं मिलती सेंटेंस में, तो आप इसको मान लो, हैज़ को मान लो। बाकी आ जाएगा ये कॉन्टीन्यूस। कॉन्टीन्यूस जब आप रूल सिखाते हो ना बड़े बच्चों को सेवन्थ एट्थ तक के, तो जो से वो बच्चों को सिखाते हैं ईडी लगा दिया, आईएनजी लगा दिया, एक्टिव पैसिव लगा दिया, हैड कहाँ लगाना है, हैड बिन कहाँ यूज़ करना है, एस या ई एस। जब ये सेंटेंस टेंस वाले चैप्टर चलते हैं तो ये सारे के सारे काम वर्ब के द्वारा ही होते हैं। अब हम करते हैं इसका ए पार्ट। थ्योरी बहुत हो चुकी है। देखिए इसके अंदर दिया हुआ है filling the blanks with the helps verb, helping verbs is am are plus the I N G form of doing verb in the bracket. जो आपको ब्रैकेट में दिया हुआ है ना, उसकी हमने कॉन्टिन्यूस बनानी है, ठीक है। I N G हमने उसके साथ अप्लाई करना है, लेकिन साथ में इज एम आर भी लगाना है। अब इज एम आर लगाना कैसे है वो आप देखो, इसके अंदर आई के साथ तो हमेशा लगेगा एम, ठीक है, और जो सा हमारा सिंगुलर हो ही, ही के साथ हमेशा लग जाएगा इज़, और थर्ड नंबर पे रह जाएगा ज़्यादा हो तो जैसे कि हम कहते हैं they, T H E Y, they, ज़्यादा हो जाए तो क्या हो जाता है हमारा आर। आई के साथ हमेशा एम, सिंगुलर हो तो इज़, और ज़्यादा हो तो क्या लग जाता है आर। ये थ्री रूल्स अगर आपको आ गए तो आप ये पूरा पार्ट कर दोगे। फर्स्ट है सीना, अब ये तो सिंगुलर है। शीना इज़ वॉक का हो जाएगा वॉकिंग, मतलब कि काम चल रहा है, काम हो रहा है। She is walking in the park with her granny. Second हो जाएगा रितेश, ये भी सिंगुलर है, Ritesh is doing his homework. Third आ गया आई, आई के साथ हमेशा क्या होता है, एम ही यूज़ होता है। I am going to Mihir's birthday party today. Fourth हो जाएगा Reena and Minal are baking a cake. अब देखो ये एंड आया, दो इंसान है, दो इंसानों की बात की गई है, तो आप क्या कर दोगे, आर कर दोगे। फिर माई कज़न्स, एक कज़न की बात नहीं हुई, ज़्यादा की हुई है, तो क्या आ जाएगा आर विजिटिंग। ठीक है, तो इसी तरह से ए पार्ट हो गया हमारा कंप्लीट। आगे चलते हैं, इसके अंदर दिए हुए सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट। तो इसके अंदर है a sentence always has a subject and a verb. जब आप एक सेंटेंस बनाते हो तो सारे सेंटेंसों में सब्जेक्ट भी होता है, वर्ब भी होता है और ऑब्जेक्ट भी होता है। यहाँ पर सिर्फ सर्व सब्जेक्ट और वर्ब की बात की गई है। कैसे, जैसे मैं कह दूँ राम इज़ प्लेइंग, तो आप देख लोगे सब्जेक्ट भी मिल जाएगा आपको और वर्ब भी मिल जाएगी। यही बात ये कहना चाहते हैं कि सब्जेक्ट के अंदर दोनों चीज़ें होती हैं। करते हैं इसका बी पार्ट। इसमें दिया हुआ है filling the blanks with the correct word from the bracket. Bracket में से करना है। अब फर्स्ट है इट. इट मीन्स क्या हो गया, इट मीन्स होता है यह, तो ये तो सिंगुलर ही दिखाई दे रहा है, तो इट इज़ हो जाएगा। अगर ज़्यादा होते तो आर लगाते। ठीक है, अब बच्चे कहेंगे इज़ और आर का मतलब क्या है, इज़ का भी मतलब होता है है और आर का मतलब भी क्या होता है है, लेकिन इज़ लगता है सिंगुलर के साथ और आर लगता है आपका प्लूरल के साथ। इसी तरह हम आगे बढ़ते हैं और करते हैं इसका बी पार्ट। फर्स्ट में था it is wrong to catch wild birds. Second हो जाएगा बर्ड्स, यहाँ पे तो पहले ही प्लूरल दे दिया, बी आई आर डी एस. देखो यहाँ पे प्लूरल है ना, तो फिर जो सा हमारा ब्रैकेट में होता है उसके साथ हम प्लूरल दोबारा दो डबल नहीं कर सकते, तो वहाँ पर क्या आ जाएगा, simple need. Birds need to fly and should not be caged. Third है पोली, पोली तो सिंगुलर है, एक ही इंसान की बात हो रही है, तो क्या आ जाएगा, Polly is a colourful parrot. आगे है हमारा पोली एंड हर ब्रदर। अब सिर्फ पोली की बात नहीं हो रही, यहाँ पर दो की बात हो रही है, दो जने हैं। ठीक है, तो यहाँ पर वाज नहीं आएगा, यहाँ पे वर आ जाएगा। अब वाज का क्या मतलब होता है, ये होता है हमारा पास्ट में, इसका मतलब होता है था, और वर क्या हो जाता है, ये भी होता है, लेकिन ये वन प्लस हो जाए, मतलब कि एक से ज़्यादा इंसान हो जाए, प्लूरल हो जाए, तो हम क्या लगा देते हैं वर, लेकिन पास्ट में। अब यहाँ पे पोली एंड हर ब्रदर था, तो क्या आ जाएगा वर।
फिफ्थ है दे, दे हैड बीन। ये हैड कब लगता है? जब आपका पास्ट का परफेक्ट हो, पास्ट का परफेक्ट हो ना, तो अब हैड लगाते हैं उसके अंदर, तो क्या बन जाएगा? दे हैड बीन स्टोलन। और सिक्स में हो जाएगा दे वर बीइंग। अब बीइंग से आपको पता लग जाएगा कि ये आपका प्रेजेंट में यूज़ हुआ है। आपको ये देखने पड़ेंगे कब प्रेजेंट यूज़ हो रहा है, कब पास्ट में कर रहे हैं। और सेवन्थ है आयशा वाज, वाज क्यों लगाया? क्योंकि सिंगुलर है। Said when she saw the two tiny birds, इस सा से मुझे पता लगा कि जो सा सेंटेंस था वो आपका पास्ट में था। नेक्स्ट में हो जाएगा Ayesha called the society for protection of exotic birds. They, they आ गया ना, तो दे क्या होता है? वे सब, तो उसके लिए आएगा हमारा वर। अब इसने बताया कि Ayesha took the birds to the society, they, they फिर आ गया तो ये आ जाएगा दे हैव ए लार्ज। इसी तरह से आपको सारे करने पड़ेंगे, देखना पड़ेगा कि सामने इट है, शी है, ही है, दे है। अब लास्ट में आया they live happily now among other rescue birds. अब हम करते हैं इसका नेक्स्ट सी पार्ट से रिलेटेड कुछ बातें। इसमें बोला हुआ more on subject verb agreement. इसके अंदर दिया हुआ है if the subject is a collective noun. Collective noun क्या हो जाता है? हमारा समूहवाचक संज्ञा, जिसके अंदर पूरी की पूरी समूह की बात की जाए। जैसे कि हो गया हमारा टीम, हो गया क्लास, या फिर हो गया फैमिली। अब ये वर्ड्स तो सारे के सारे सिंगुलर दिखाई दे रहे हैं। अगर हम बाय चांस देखें कि टीम के अंदर बंदे कितने हैं, तो क्रिकेट टीम में ट्वेल्व मिलेंगे, क्लास में थर्टी फोर्टी मिलेंगे, फैमिली में तो टेन भी मिल सकते हैं। तो ये सारी बातें आ जाती हैं, ठीक है। तो ये हो जाता है हमारा कलेक्टिव नाउन। और इसके अंदर दिया हुआ भी है the verb will usually be singular, तो उनके साथ क्या लगेगी? सिंगुलर, ठीक है। द टीम, टीम क्या हो गया? वैसे तो ज़्यादा जने हैं, लेकिन टीम जो सा कलेक्टिव नाउन के रूप में यूज़ किया गया तो उसके साथ आ जाएगा सिंगुलर में, इज़ लगाना पड़ेगा। आप ऐसे मत सोच लेना यहाँ पे क्रिकेट की टीम में बहुत सारे हैं तो मैं टीम के साथ आर लगा दूँ, नहीं, टीम इज़ आएगा, क्लास इज़ आएगा, फैमिली इज़ आ जाएगा, क्योंकि वो कलेक्टिव नाउन है, कलेक्टिव नाउन। फिर है if two subject are join with by and but talk about the same thing then the verb will be singular.
और either or, neither nor, but only, but also, not only ये आ जाएँ तो भी आपको ये यूज़ करना है। तो थ्योरी आप कर लोगे रीड, मुझे पता है। आप चलते हैं डायरेक्ट एक्सरसाइज के ऊपर। तो इसके अंदर दिया हुआ है C part, filling the blanks is am are, तो हैज़ हैव ये फिल करना है। फर्स्ट है मिताली एंड अर्जुन, ये हो गया हमारे दो इंसान, तो क्या आ जाएंगे, आर आएगा। और लिटिल वुमन, ये तो एक ही है, सिंगुलर है, तो इज़ आएगा। द हर्ड ऑफ डियर, हिरणों का झुंड, झुंड एक ही है, कलेक्टिव नाउन आ गया। अब ऐसे मत सोच लेना हिरण बहुत सारी हैं, तो क्या आ जाएगा, इज़ आएगा। और फोर्थ हो जाएगा दिस इज़, दिस यह है, एक ही बात हो रही है। और माई कैट एंड डॉग, यहाँ पे कैट और डॉग दोनों की बातें हो रही है, तो हैव आ जाएगा। और आई के साथ तो हमेशा ही एम लगता है, यहाँ पर तो आपको सोचने की भी ज़रूरत नहीं है, तो I am a member of ऐसे आप पढ़ सकते हो। अब हम करेंगे इसका डी पार्ट। इसके अंदर दिया हुआ है circle the correct verb to complete this conversation. ये सारे के सारे कन्वर्सेशन को कंप्लीट करना है। इसके अंदर दिया हुआ है पिया, पिया क्या बोले, शिव, शिव को बोलते हैं वी आर, वी आर आएगा क्योंकि वी का मतलब क्या हो जाता है हम, और हम तो क्या हो गए ज़्यादा हैं, तो एम भी नहीं लगाना, इज भी नहीं लगाना, और आप लगा दोगे are. Starting a collection for Jeevan society, will you join us, क्या आप हमें ज्वाइन करोगे। और शिव क्या बोला, what is Jeevan society Piya, ये जीवन सोसाइटी क्या है। पिया ने कहा it is an animal shelter, ये पशु, पक्ष, वो पशुओं के लिए एक शेल्टर है, रहने की जगह है। My aunt and her friend are running it together, मैं, मेरी आंटी और उसके फ्रेंड्स ये सारे के सारे मिल करके इसको चला रहे हैं। फिर शिव ने कहा that sounds very interesting, मतलब कि ये तो सुनने में बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। I love animals, और मैं तो, अ, एनिमल्स को बहुत प्यार करता हूँ। हाउ कैन आई हेल्प, मैं आपकी हेल्प कैसे कर सकता हूँ। तो पिया ने बोला we are, we are collecting old newspaper, blanket and mattresses, we also want to raise money from the student, और मन, मनी भी ले रहे हैं, कंबल भी ले रहे हैं, न्यूज़पेपर भी ले रहे हैं, अगर कुछ गद्दे वगैरह हो या जैसे आप प-, बिछाते हैं मैट वगैरह, वो भी हम लेते हैं। शिव ने कहा आई हैव एन आइडिया, मेरे पास एक आइडिया है। Let's ask our friends to bring old news, old books and bake some cake. तो उसने कहा मैं अपने फ्रेंड्स को कह करके कुछ केक और बुक्स का अरेंजमेंट करता हूँ। We can have a sale in the break into to raise money, तो फिर हम इनको बेच करके बुक्स को और केक को हम बहुत सारी मनी इकट्ठा कर लेंगे। फिर पिया ने कहा That is a great idea, let us get permission from the principal first. पहले प्रिंसिपल से हमें परमिशन लेना पड़ेगा। एंड शिव ने कहा yes let's talk to the principal now. तो चलिए हम प्रिंसिपल से बात करते हैं इसके बारे में। अब आपको यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली होगी। आई के साथ हमने क्या लगा दिया, एम लगा दिया, और जहाँ पर प्लूरल था तो दोबारा दोबारा प्लूरल नहीं करना। जैसे let us ask है तो यहाँ पे आस्क मत कर देना, पहले ही वो हो चुका है। इसी तरह से अब हम करेंगे इसका ई पार्ट। इसमें बोला replace the underline verb, word जो से आपको अंडरलाइन करके दिए हुए हैं उसको रिप्लेस करना है। कैसे, with verb from the box and rewrite the sentence. First जैसे इसने दिया है ऑल नाइट, ठीक है, I stay awake listening to the leaves rubbing against each other, मतलब कि मैं सारी रात सुनता रहा जो से ये पत्ते हैं रबिंग रगड़ रहे थे against each other in the forest, तो ये क्या आ जाएगा, रस्टलिंग आ जाएगा। इसी तरह सेकंड है the clock stopped making the sound of its hand moving, जो सी घड़ी थी स्टॉप होगी making the sound of its hand, इसका मतलब होगा टिक, टिकलिंग, मतलब कि जो सी घड़ी कई होती हैं टिक टिक करते चलती हैं, ये उसकी बात बोल रहा है एट मिड टाउन। नेक्स्ट में हो जाएगा made the sound of many little bell, तो ये हो जाएगा टिंकल्ड। तो इसी तरह से आप ये सारे के सारे देख लो, फोर्थ का ये आ जाएगा, फिफ्थ का ये और सिक्स्थ का ये, और कंप्लीट हो जाता है हमारा ई पार्ट तक। और अगर आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करके अपने पूरे के पूरे क्लास ग्रुप के अंदर, फ्रेंड्स के अंदर इसको शेयर कर देना, ताकि उनकी भी हेल्प हो सके, क्योंकि मैं आपकी हेल्प कर रही हूँ तो मुझे अच्छा फील हो रहा है, आपको भी आगे हेल्प करके कुछ अच्छा ही फील होगा। आगे हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे फ्रेजेस। फ्रेजेस क्या होते हैं कि जो सेंटेंस क्या पूरा का पूरा मीनिंग नहीं बनाते, ये बिना बिना वर्ब के होते हैं, तो ये हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So thank you very much and be connected with me. और अगर आपको स्क्रीनशॉट लेने हैं तो आप ले सकते हो, और फिलअप फिलिंग करनी है अपनी बुक की तो आप कर सकते हो।